नबस्ते बचाओं आज मैं आप रोन के सामने संस्क्रिप्ट से पाठ है द्वेटी ये लेकर के आया हूं जिसका सिर्सक्त है सीवडार्था क्या है बहुत ही रोशत कहानी है ज्याद वर्धत कहानी है तो आईए शर्वप्थम हम लोग इसका वाशन करें और हुम्रियत जाने पुरा कपिलबस्तु राजी सिदाथ इति नामनह एकम राजकुमारह आशित प्रधी निकाल में कपिलबस्तु राजी में सिदाथ नाम का एक राजा था एकदा बाला सिदाथ प्राता ब्रह्मनाय उकबनम पकच्चत एक बार सिदाथ भुमने के लिए उकमन में गए उकबने स्य सुभा मनोरमा आशित उकबन की सुभा बहुत हैं शुन्दर थे मनोरम थे उकबने बहुआहा खागाहा बधुरम कुंजे यंती अश्मा उकबन में बहुत से पक्ची बहुते सुन्दर कुंगेते थे और थाथ चहाचाहाते थे सिदाथ पक्चिना अपस्यत शिदाथ पक्चिन को देखा शाहसा एक हंस आकासा भुमव अपतर अचानक एक हंस आकास से प्रधिवी पर गिरा सहसरेया विद्धव आशे वह बाणत लगने से धायल हो जुटा था सिदाथ खगस्य पीडां पस्यम तं मरालम प्रोडे वित्वा प्रिक्षस्य चायायां पगच्चत वह है चिदाथ है पक्षी की पीडा को पक्षी कगस्य पीडां पस्यम देखकर तं मरालम प्रोडे वित्वा उसको अपने बोद में ले लिया और ब्रिक्षस्य चायां पगच्चत और ब्रिक्षो की चाया में चले गए तेस्य ब्रणम जलेना प्राक्षल्य मरालम जलन अपातियत तस ब्राणम जलेना प्राक्षल्य जहां घाव था उसको वे बड़ा ही अच्छे धंग से जलसे धोवे और वहां पर उसको घाव को अच्छे धंग से धोवे और उनको पानी पिडाया सनाई सनाई तस्मात स्रिदा शरम आठर्शिय और सनाई सनाई मिस धीरे धीरे तस्मात स्रिदा उसके सरीर से उस बाण को बाहर निकाला तरफार किचा ब्रणे लेपम और प्रिवुज्य जहां सूट लगी थी जहां भाव था उस जगाव पे उन्होंने दवा का लेप लगाया तदा एव देवदत्तह एती नामनह अपरह राजकुमारह तत्र आगतत उसी समें देवदत्त नामका एक बुसरा राजकुमार वहां आया देवदत्तह सिदात्तम अवदत्त देवदत्त सिदात्त से बुला अहम एतम हंसम प्रहारं इस हंस को हमने मारा है अठा इंसहार पर मैंने प्रहार किया है एशा ममा हंसह अताया मेरा हंस है एतम महियम देही तो मुझे देदो कि सिदात्त्तम अवदत्तत सिदात्त देवदत्त से बुला वं मिश्द्धं करम आपलो तुमने बहुत ही निशिंद्य कर्मे किया है निशिंद्य कर्मे उत्त कि जो कर्मे नहीं करना चाहिए अथा तुमने गलत कर्मे किया है तुमने किसी को मारा है यता पतहर इमाम निर्दोसम प्रहारा हम तुम इस नुर्दोस पत्रहार करेके इसे मारा है अतह मैं तुमको नहीं दूंगा या मेरा एवन तयहो राजकुमारयो महानम विवादय अवर इस तरह उन दोनों राजकुमारों में धीशन विवाद हुपवा तदा कवु निन आया निर्पश्यर सभायां अपेच्छतां उसके बाद वी दोनों नेनाई के लिए राजा के शभा में गय एटर सरवं विवाद सुपवा निर्पव अवदर इन दोनों की विवाद की बात सुन करेके राजा ने कहा निर्पविंस राजा अयम हंसा तो सिदात अश्यर यह हंस सिदात का है एवा यतहा शहा अश्यर और अच्छतां और यह है इसलिए इन होने उसे हंस की रच्छती है पुक्तम ही जैसा कहा गया है रच्छकम भग्षकार स्रिष्टहर जैसा की कहा गया है कि रच्छक जो होता है वह है मारने वाला से महान होता है तो इस प्रकार इस कहानी से कहीं सिच्छा मिलती है कि मारने वाला से बचाने वाला स्रिष्ट होता है जैने वाग्षट प्रकार स्रिष्टह जया प्रकार स्रिष्टह